हेलो दोस्तों सागत है आपका हमारे यट्यूब चनल पर तो इस ओड़ो में हम आपको उताने वाले हैं कि अगर रियल्मी मॉबाइल का स्क्रीन जल्दी बंद हो जाता है तो कैसे इसे सही करें तो अगर आप चनल पर पहली बार आए हैं तो डियो को लाइक और चनल को सब्सक्राइब कर लीजिए तो गाईस सबसे पहले आपको मॉबाइल के सेटिंग में जाना है सेटिंग में जाने के बाद आपको यहाँ पर एक उप्शन मिलेगा डिस्पले एंड ब्राइटनेस या डिस्पले नाम से आपको इस वाले सेटिंग पे किलिक कर देना है तो चलिए हम किलिक करते हैं किलिक करने के बाद यहाँ पर आपको एक उप्शन मिलेगा आटो स्क्रीन ओफ तो यहाँ पर देखिए आटो स्क्रीन ओफ और यह देखिए 15 सेकेंड सो कर रहा है इस पे क्लिक करना है तो यहाँ पर देखिए 15 सेकेंड पे सेट है इसलिए 15 सेकेंड पे हमारा फोन देखिए स्क्रीन ओफ जा रहा है अगर आपके फोन में इससे भी कम हो सकता है ज्यादा हो सकता है या इतना ही हो सकता है तो आपको ज् मिनिट में मारा फोन बंद होगा इस्क्रीन ओफ होगा आप चाहें तो दो मिनिट पे भी किलिक कर सकते हैं तो इस तरीके से आप सही कर सकते हैं गाईस या फिर आप चाहें तो सेटिंग में जाने के बाद अगर आपको एवाल आप्सन नहीं मिला है तो सर्च बार में किलिक कर करके लिखेंगे अगर display तो यहां पर आ जाएगा display and brightness आप इस पर किलिक करके यहां से भी कर सकते हैं देखिए या फिर इससे भी असन तरीका है आप search बार में क्लिक करके लिखेंगे आटो स्क्रीन आफ तो यहां पर आ जाएगा इस पर क्लिक करके आप यहां से कर सकते हैं देखिए यहां पर तो गाइस अगर इतना करने के बाद भी प्रॉलम का सलुसन नहीं हो रहा है तो सिंपल आपको क्या करना है वो में स्क्रीन पर आना है मोवाइल के पावर बटन को दबा के रखना है दो से तीन से चार सेकेंड तर और वहां पर आपको एक उप्शन विलेगा रिबूट या रिस्टार्ट का आपको इस पर किलिक कर देना है आपका फोन स्विच ओफर कर स्विच ओन होगा और जो प्रॉलम रहेगी 100% ठीक हो जाएगी या फिर आप चाहें तो अपने मुवाइल को स्विच ओफ करके स्विच ओन भी कर सकते हैं तो गाईस आज की डूम बस इतना ही वडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए एक प्यारा सा कमेंट भी कर दीजिए थैंक यू